जुगर डोग्रा जी, अब्दुल कयूं मेर जी, अर्विन सरमा जी, जाहीद एहमद जी, उस्पिंदर गुपता जी, करामात मलिक जी, लियाक चौधरी जी, तन्वीर मलिक जी, अर्सत सामियाल जी, अर्सलान मलिक जी, गुलजार कुरेशी जी, अब्दुल गनी साज जी, और आज जिनको जिताने के लिए मैं आया हूँ, ऐसे हमारे उमिद्वार, श्री जेनब इकबाल मलिक जी के लिए ताली बजाये प्रणाम करकर मेरे बात की शुरुवात करता हूँ, भायो वेनों, जम्मू कस्मीर में जब मैं आता हूँ, तब जम्मू कस्मीर के लोग मुझे कई बार कहते हैं कि सेना और सुरक्सा बल हमारे और देश की सुरक्सा करते हैं, मगर आप कभी भी जम्मु कस्मीर से गुजराच चले जाएए महराष्ट चले जाएए उत्तर प्रदेश चले जाएए बंगाल बिहार चले जाएंगे वो कहेंगे कि गुर्जर बकरवाल और पहाड़ी लोग देश की सुरक्सा कर रहे हैं देश को बचाने का काम सन 47 की लडाई हो 65 की हो 71 की हो या देशत गर्दी के सामने लडाई हो हर लडाई को यहां के पहाड़ी भाईयों बेनों ने गुर्जर बकरवाल भाईयों बेनों ने गोलियों को अपने सिने पर जेलने का काम किया है और इस देश को और हमारे जम्मु कस्मीर में अमन लाने का काम आप लोगों ने किया है पूरे देश में इस मामले में पहाड़ी क्षेत्र के लिए गुर्जर बकरवाल भाईयों के लिए पूरे देश में एक सन्मान का भाव है एक सन्मान का फिलिंग भी भाईयों बेनों आज मैं हमारे प्रत्यासी मलीक जी के लिए आप लोगों के वॉट मांगने के लिए आया हूं समर्धन मांगने के लिए आया हूं आप मुझे बताओ भाई आजादी के 75 साल समाप्थ हो गए यह पूंच रजोरी डोड़ा इस और के पहाडी क्षेत्र का विकास जितना होना चाहिए हुआ है क्या अरे यार जोर से बोलो मैं दिल्ली से आया हुआ है क्या कौन जिम्मेदार है इसके लिए एंसी कॉंग्रेस और पीडीपी इसके लिए जिम्मेदार है इन्होंने हमेशा से इस च्छेत्र का विकास न हो इसके लिए चिंटा करी है पूरे जम्मु कस्मीर को और विशेश कर ये पहाड इक्षेत्र को पीर पंजाल की पहाड़ियों को विकास से महरूम रखने का काम किया है मुझे बताओ मोदी जी प्रदान मंत्री बने उसके पहले 5 किलो चावल मुप्त मिलता था क्या अरे भाई जोड से बोलो मिलता था क्या मोदी जी प्रदान मंत्री बने उसके पहले 5 लाग तक का इलाज मुप्त थ्या क्या जोड से बोलो थ्या क्या मैं आज भारुक अब्दुल्ला जी को पूछना चाहता हूँ कि किसने हमारे गुर्जर बकरवाल और पहाड़ी भाईयों को विकास से महरूम रखा और क्यूं रखा आपने जब हम पहाड़ी भाईयों को आरक्षन देने लगे यहां बेद खड़ा करने के लिए उन्होंने कहा कि गुर्जरों का आरक्षन चला जाए मैं आपको बताने आया हूँ यहां पर चौदरी तालीब हुसेन साब भी मुझे मिलने आये थे मेरे घर पर उस वक्त मैंने कहा था नौकरियों में और दाखिलों में गुर्जरों का आरक्षन एक परसंट भी कम करे बगर हम पहाड़ी भाईयों को आरक्षन देंगे और आज मैं फकर से कह रहा हूँ कि नौकरियों में और तालीम में जो आरक्षन था वो गुर्जरों का जस्का तस रख कर हमने पहाड़ी भाईयों को आरक्षन देखा दिया पहाड़ी भी खूस है और गुर्जर भी खूस है और ये लोग कह रहे हैं कि गुर्जर और पहाड़ी बकरवाल को जो अंदोलन मिला है आरक्षन मिला है रिजर्वेशन मिला है उसको हम हटा देंगे अरे अब्दुल्ला साब आप और उमर छोड़िये आपकी च्वथी पूस्त भी आ जाएगी हम ए आरक्षन को रिजर्वेशन को हतानेगे मैं आज क्या कर जाता हूं थाना मंडी में भायों बेनों ये आपका अधिकार है इसको कोई नहीं छिन सकता कोई नहीं छिन सकता ही तो आपको नौकरी में आरक्षन मिला है आप मलीक जी को चिता दीजे हम प्रमोशन में भी रिजर्वेशन देंगे प्रमोशन में भी रिजर्वेशन आप तो संत्रूष्टों कि हमारे बच्चों को नौकरी मिल जाएगी क्लास वन की अरे क्लास वन सी नौकरी से कुछ नहीं होता इतने सालों से अन्याय हुआ है जब तक पहाड़ी गुर्जर का बच्चा चीफ सेक्रेटरी डीजीपी नहीं बनता तब तक आपका अन्याय दूर नहीं है और यह प्रमोशन के अंदर रिजर्वेशन देंगे तो पहाड़ी बच्चे भी गुर्जर बच्चे भी बकरवालों के बच्चे भी चीफ सेक्रेटरी और डीजीपी बन पाएंगे यहां दूर दराज के ख्षेत्र में टैलेंट नहीं है ऐसा नहीं हमारे बच्चे भी इस्वर ने हमें भी इतनी ही अकल दी है जितनी बड़े-बड़े सेहरों में मगर यहां ट्रेनिंग का भाव मैं आज कहकर जाता हूं कमल के निसान पर महर दबा दिजिए पूंच रजोरी में IS IPS की परिक्षा के लिए हम ट्रेनिंग सेंटर खोलने जा रहे हैं कि यह ट्रेनिंग सेंटर कि खोलेंगे इतना नहीं बच्चे को वहां रहने का खर्च होगा पहाड से आएगा कोई घुर्जर बच्चा वहां जाएगा खर्च होगा उसको हर साल दस जार रुपये का वजीफा देने का काम भी हमारी सरकार करें अगर इनकी अच्छी ट्रेनिंग हो गई इनको अच्छे से पढ़ाया लिखाया गया स्कील का ट्रेनिंग हुआ इंटर्यू देने का ट्रेनिंग हुआ तो बच्चा आसानी से IS IPS बन पाएगा और जम्मू कस्मीर छोड़ो कस्मीर से कन्या कुमारी और गुजराच से बंगा तक हमारे बच्चे आइस बन पाएंगे इसकी व्यवस्ता जनाब नरेंद्र मोधी जी करने वाले हैं नरेंद्र मोधी जी कि भाईयों वेनों कि ए लोग कुछ दिया नहीं है और लेने की बात करते हैं यह कहते हैं कि हम हम रिजर्वेशन का पुनविचार करेंगे मैं फीर से कह कर जाता हूँ हम रिजर्वेशन का पुनविचार नहीं करने देंगे भाईयों बेनों इस बार इस पहाड़ीों पर कमल का फूल खिलाए यह चुनाव तीन परिवारों का यहां सेहन साहत है उसको खतम करने का चुना हूँ 75 साल से अब्दुल्ला परिवार गांधी नेरु परिवार और मुप्ति परिवार सासन करें मैं आपको पूछना चाहता हूँ आपका अधिकार नहीं है क्या है या नहीं है अब तक जमूरियत को उन्होंने अपने पुटो की एडी के नीचे कुचल कर रखा था मोदी जी ने आने के बाद ग्राम पंचायत के चुनाव कराए तैसिल पंचायत के चुनाव कराए जिला पंचायत के चुनाव कराए और जम्मू कस्मीर के 30,000 वा आज जमूरियत के रास्ते पर है वहीं से आने वाले दिनों में MLA, MP और मुख्यमंत्री और मंत्री बनकर निकल देंगे मंत्री बन करने अब तक मुझे बताई जरा किस्ते ग्राम पंचायत ब्लोक और डीडीसी के चुनाव रोक कर रखें अब्दुल्ला परिवार ने रोक कर रखें ए मुप्ती परिवार ने रोक कर रखा नरेंद्र मोदीजी ने जमूरियत को घाव तक पहुचाने का काम नरेंद्र मोदीजी ने किया है और फारुक साब एप पहार की वादियों में वॉट मांगने तो आते हो मगर जम्मू कस्मीर आप से हिसाब मांग रहा है तीस साल तक दैसत गर्दी चली हमारे पच्चे हातों में मसिंग गन लेकर लड़ दे रहे सहीद हुए मारे गए कि पूलीस की और से मरे तो भी हमारे बच्चे बने और दैसत गर्दी में मरे में लड़े हमारे वॉड़ कौन जम्मेदार है इसकी अ जारुक साब आप और आपका परिवार जिम्मेदार है नब्बे के दसक में जब यहां देशतगर्दी हुई तब आप तो इंग्लेंड में ठंडे में मौज मस्ती कर रहे थे और कस्मीर का युवार रोड पर मारा जाता था आज भी डरा रहे हैं कि पहाडों में फीर्चे देशतगर्दी आएगी टेररिजम आएगा मेरी बात सून कर रखो भाईयों बैनों नरेंद्र मोधी सरकार है हम टेरिजम को पहाड में से गाड कर रख देंगे इनको नहीं पनपने देंगे नहीं टेरिजम से किसी का भला नही हुआ है अरे फारुक साब आपने बच्चों के हाथ में बंदुके और मसिन गन पकडाई मोधी जी ने किताबे और कॉंप्यटर पकडाने का काम किया है और मैं आज कह कर जाता हूं हम भी बंदूक पकडाएंगे हम भी मसिन गन पकडाएंगे मगर दैसतगर्दी की नहीं जैना में special भरती अभ्यान कराकर नौकरी दे कर पकाई यह तरीका होता है युवाओ को भविश्य को सिवार ना और राहूल गांधी महबत की दुकान की बात करते हैं और महबत की दुकान से आतंक का भरमान कहते हैं कहते हैं पाकिस्तान के साथ बारता करो मैं आपको बताता हूं जब तक पाकिस्तान टेर्रिजम बन नहीं करेगा कोई बारता नहीं होगी बारता होगी तुम मेरे पहाड़ी बच्चों के साथ होगी पहाड़ी बच्चों के साथ होगी भायो बेनो आज मैं कहने आया हूं यह असकारी एजंडा से बहार निकलना है और यहां पर डेवलप्मेंट लाना है मैं आपको कहना आया हूं भाईयों बेनों एक कॉंग्रेस अब्दुल्ला परिवार और मुप्ति परिवार ने विकास के लिए कुछ नहीं किया विकास के लिए अगर किसी ने किया तो नरेंद्र म मोदी जुने किया नरेंद्र ब्हुत आइए हमारा नेसनल आयवे 144 से के पूँच तक पहुंचाने का काम कि नरेंद्र मोदी जेतकिया है है कि शाध्रा शरीब से लेकर र भडी वैग तक नरुठ बनाने का काम नरेंद्र मोधी जी ने किया मंगोटा से दरहाल तक हाइश्कूल राजदानी से बिसामोडा तक और गली से सहरद्रा सरीब तक पक्की सड़क करने का काम नरेंद्र मोधी जी ने किया है और दो कैबिनेट पहले ही मोधी जी ने ताई किया है कि देश बर के पहाड़ी क्षेत्र में पचास की भी जहां आबादी है वो सारे गाव मजरे टोले को वो आबादी को पक्की सड़क से जोड़ने का काम नरेंद्र मोधी सरकार करेगी इसको सबसे बड़ा फाइदा सबसे बड़ा फाइदा हमारे पहाड़ पर होने वाला है भाईयो बेनो सोनी सानुकोट नाकी तांडवल एस सारे गावों को पक्की सड़क में जोड़ा है और सहादरा सरिप में बहुत जल्द ही उडन खटोला रोपवे लगने वाला है जिससे यहां आने वाले परियटकों की संख्या बढ़ जाएगी और बुजुर्ग लोग भी चद्दर चड़ाने के लिए सहादरा सरिप पर जापाएंगे भाईयो बेनो ठाना मंडी में नया फुटपाज बनाया मुगल रोड में रेश्टाउस बनाया ठाना मंडी में जिल्ला अस्पताल का निर्मान हुआ और पहाडी समाज को पहाडी समाज को रिजर्वेशन देने का काम भी नरेंद्र मोधी जी ने किया है भाईयो बेनो मैं आज आपको कह कर जाता हूँ हमारा संकल पत्र गोष्णा पत्र है कि पहाड पर सबसे वरिष्ट महिला जो घर में है वो हर महिला को सालाना 18,000 रुपया देने का काम नरेंद्र मोधी जी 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 उजवला के लाबार्थियों को दो सिलिंडर मुप्त दिये जाएंगे इसके साथ साथ गैस सिलिंडर का दाम पांसो रुपया कर दिया जाएगा यह हमने तै किसानों को 6,000 रुपया मिलता है अब से 10,000 मिलेंगे और कुरुशी के खेती के बिजली दरों में 50 प्रतिसत की हम राहत करेंगे और पहाड़ पर 500 पॉइंट तक बिजली का बिल हम माप कर देंगे जम्मू में एक आंतराष्टी हवाई अद्दा बनाएंगे जम्मू में मेट्रो ट्रेन चलाएंगे तवी रिवर फ्रंट बनाएंगे रंजीत सागरबांग के लिए अलग जिल बनाएंगे और मैं पूंच रजोरी वालों को कह कर जाता हूँ अपने पाँच तलाबों के आसपास पहल गाउं जैसे दो बड़े सहर बनाएंगे जिसमें दुनिया भर के यात्री आएंगे भाई पहाड़ी यहां भी है वहां भी है बादव यहां भी है वहां भी है तक 75 साल तक यहां नहीं बना कि यूं नहीं बना क्योंकि वह चाहते iba कि मैं आपको बता कर जाता हूँ भारत सरकार दो सहरों का विकास करेगी जो पहलगाओं की तरह एक विश्व भर में पूरी दुनिया में परियटन का सेंटर बनेंगे जिससे हमारे परियटक बढ़ेंगे और भायों बैनों मोदी जी के राज में 2014 के पहले परियटकों की संख्या 30 लाग तक सिम अब 2 करोड से ज्यादा परियटक जम्मु कस्मीर में आ रहे हैं नरेंद्र मोदी जी के साशन का कमाल है हम 5 लाग सरकारी रोजगार प्रेदा करेंगे प्रगती सिक्सा योदना के तहट कॉलेज करने वाले विद्यार्थी को तीन हजार साला ना देंगे किस्त वाड में आयू सर्बल पात दोडा में परियटन उद्योग जम्मु में आईटी हब और उधमपुर में फार्मासिटिकल हब बना कर जम्मु संभाग के लिए पूंच रजोरी सहीट एक क्षेत्रिय विकास बौड बना कर समग्रक्षेत्र के विकास काम काम करेंगे पहाड पर घर बनाने के लिए पांच मरला भुमी मुप्त में देंगे और पहाडियों को जो रिजर्वेशन दिया है उसमें प्रमोशन में रिजर्वेशन देने का काम भी यह भारतिय जनता पार्टी की सरकार के बाईयों बैनों एक और मोदी जी है जो सबका साथ सबका विकास के मंत्र के साथ आगे बढ़े हैं और दूसरी और पाकिस्तान ने बेजी हुई देशत गर्दी बढ़ाने वाले एक गांती नेरू अब्दुल्ला और मुप्ति परिवार के लोग हैं मैं आज आप से दिल्ली से आकर कहने आया हूं आप मलिक जी को विधायक बना दो उनको बड़ा आदमी बनाने का काम हम करेंगे बहुँगे मुझे बताओ बनाओगे क्या विधायक अरे ऐसे नहीं चलता भाई जोर से बूलिए जरा पहाड़ी ओपर वाद जानी चाहिए विधायक बनाएंगे कमल के फूल पर बटन दबाएंगे बाजपा को जिताएंगे पहाड़ों को हरा बरा और परियटन से यूक्त करेंगे क्या आप सभी का इतनी देर होने के बाउजूद भी इतनी बड़ी संख्या में आने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद और मैं आपको वादा करकर जाता हूं मलीक जी को जिता कर दीजे मैं धाना मंडी में आकर एक दिन जरूर आप लोगों के साथ रुकूंगा और आपके दु आपके जे